हेलो प्रेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत खुश होंगे मैं भी इस वर से इप्रात्ना करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा स्वस्थ रहें, खुश रहें और हस्ते मुस्कुराते रहें और देखे, अभी बज़ा है दुपेर का करीब सबातीन साड़ी तीन और मैं थोड़ा नर्सरी जा रहे हूँ कुछ पौधे लेने के लिए अब थोड़ा सा नया शौक पाले हैं, प्लांट लगाने का तो मैं थोड़े से पौधे लेने नर्सरी जा रहे हूँ और देखे, थोड़े पौधे मैं पहले भी लाई हूँ, बिंटर से पहले पर उसमें से कुछ सूख गए हैं और कुछ अभी है शायद बिंटर की वज़े से सूख गए होंगे, पर कुछ अभी बाकी है तो मैंने सोचा थोड़े से और ले आती हूँ तो इसलिए मैं नर्षी जा रही हूँ, नर्षी मेरे खड़ के पास में ही है, तेर सो दो سमीटर की दूरी पर ही है बस तो अभी मैं जब नर्षी से लौट कराउंगे, तब मैं आपसे बात करते हूँ नहीं मैं जब nursery पहुँच जाओंगे तब मैं आप से बात करूँगे अब friends मैं nursery पहुँच गई हूँ और ये है nursery का gate अब हम अंदर जाएंगे और देखते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से पौध है आज मिल रहे हैं यह देखिए यह nursery वाले भहिया हैं और इनसे पूछ कर मैं यह वीडियो शूट कर रही हूँ यह वाला पौधा यह मैंने इनसे पूछा कि कौन सा है तो इन्होंने बिगोनिया बताया यह बिगोनिया है भहाई और यह देखिए बहुत सारी roses भी हैं इनके पास मुझे white color का रोज चाहिए था पर इनका white color का रोज खतम हो गया है चलिए और देखते हैं इनके पास क्या क्या है देखिए red rose और pink rose तो खूब है इनके पास और अब इधर देखिए यह इन्होंने लगाया है गेंदा जब मैंने इन भाईया से पूछा तो इन्होंने बताया कि दो तरह के गेंदे होते हैं एक गर्मी वाला और एक सर्दी वाला तो मुझे तो भाई पता नहीं था कि दो तरह के होते हैं पर इन्होंने जो बताया वो मैं आपको भी बता रही हूँ यहाँ पर यह जो इन्होंने पौध लगा रखे है यह गर्मी वाले गैंदे की है यहाँ पर यह देखिए यह मोर पंखी है और देखिए यह छोटी-छोटी और भी बहुत सारे پलांट्स है पता नियीए किस चीज के है मुझे जादा मालूम नहीं है ये इधर इन्होंने मिट्टी के गमले भी रखे हुए है ये भी बेचते हैं ये और खाद देखिए बोरियां दिखाई दे रही है ये खाद है मिट्टी है और ये देखिए इधर भी कुछ प्लांट्स हैं पता नहीं किस चीज के हैं और ये बटरफलाइ प्लांट है ये सीमे लेविल हो जाती है इनके पास इधर देखिए ये डहेलिया के पौधे हैं और इस तरह से जो साइखिल वाला ठेला होता है उस पर रखकर ये पौधों को बेचते हैं ये देखिए सीजनल प्लांट्स इनके पास आज खूब हैं तो फ्रेंड्स अब मैं घर वापस जा रही हू तो देखिए फ्रेंड्स कौन कौन से पौधिल आई हूँ आज मैं एक ये लाई हूँ और एक ये ये दोनों सीजनल हैं ट्वेंटी ट्वेंटी रूपीज के दिये हैं उन्होंने और एक ये वाइट रोज है ये तो 80 रूपए का उन्होंने बताया था पर 60 में लगा लिया तो मैं 100 रूपीज में ये तीनों लेकर आई हूँ और एक पौधा ये चोटा सा कोलियस है ये उन्होंने मुझे 15 रूपीज में दे दिया तो मैं ये भी ले आई और ये चारों पौधे में लाई हूँ ये गमले रखे हुए हैं तो इन ही मैं मैं इन पौधों को ट्रांसफर कर दूंगी अब मैं आपको थोड़े से पुराने पौधे भी दिखा देती ये देखे फ्रेंड्स ये में एक रेड रोस लाई थी देसी वाला तो इसमें उपर टहनिया बहुत लंबी-लंबी थी तो म पौट में लगा दें यहां पर भी देखिए ये मेरी दो तीन टहनी चल गई है तो अभी जब थोड़ा सा और बड़ी हो जाएंगी तो मैं इसको दूसरे पौट में टांसफर कर दूंगी और एक में ये लाई थी बटरफ्लाइ प्लांट ये तो मेरा बहुत अच्छा हो ग सब्स dv मैं लाई थी ये वी मेरा सही है अच्छा चल गया तो फ्रेंड्स एक कोलीयस में लाई थी रेड और deine की कॉम्बिनेशन में बहुत ही सुन्दर था वो मेरासू गया एक में मैं और इस लाई थी ग्रीन ओर यल्लो kah वो भी मेरा सूुख गया इसा ही मीरे दो इन फ पूछ लेती हूं जहां से मैं लेकर आती हूं कुछ यूट्यूब से देख लेती हूं और ऐसे ही मैं तोड़ा बहुत यह सब कर लेती हूं बाकी मुझे कोई जादा नहीं आता है प्लांस के बारे में तो आज का ब्लॉग मैं यहीं पर खतम करती हूं ओके मिलते हैं अगले ब